लॉकडाउन जैसे विकट परिस्थितियों में जब लोग पैसे पैसे के लिए मोहताज हैं, ऐसे में यहाँ पर अधिक फीस की वसूली करना, वो भी थोड़ा सा नहीं, चार से पाँच गुना ज़्यादा। CBSE बोर्ड ने पिछले वर्ष के मुकाबले चार से पाँच गुना अधिक परीक्षा शुल्क की वसूली की है। दसवीं और बारहवीं की कक्षाओं के स्टूडेंट से बहुत ज़्यादा परीक्षा फीस वसूला गया है और इसी कारण अब एक सोशल जूरिस्ट नामक गैर सरकारी संगठन ने दिल्ली उच्च न्यायालय में इस पर एक मामला दायर किया है और इसके साथ ही दसवीं और बारहवीं कक्षा के छात्रों का परीक्षा शुल्क माफ़ करने का निर्देश CBSE और दिल्ली सरकार को देने का अनुरोध किया है। आइए इस वीडियो में आपको डिटेल्स में बताते हैं क्या है मामला और क्यों आखिर ऐसा यहाँ पर आंदोलन हो रहा है कि CBSE के जितने भी विद्यार्थियों से अधिक पैसे वसूले गए हैं वो वापस किया जाए। तो यहाँ पर आइए आपको बताते हैं कि दसवीं और बारहवीं कक्षा के छात्रों का परीक्षा शुल्क माफ़ कराने के लिए यहाँ पर निर्देश CBSE और दिल्ली सरकार को देने का अनुरोध किया गया है। सोशल जूरिस्ट नाम के गैर सरकारी संगठन ने दिल्ली उच्च न्यायालय के 28 सितंबर के आदेश के खिलाफ यह अपील दायर की है। उच्च न्यायालय ने अपने आदेश में दिल्ली की आप सरकार और केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से कहा था कि इस जनहित याचिका को रिपोर्ट मानते हुए इस पर कानून नियमों और सरकार की नीतियों के अनुसार तीन हफ्ते के अंदर निर्णय लें। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर CBSE से कहा है कि तीन हफ्ते के अंदर निर्णय लेकर बताएं कि यहाँ पर इसमें कानून नियम और सरकार की क्या नीति है। इसके बाद आइए आपको बताते हैं, इस अपील में कहा गया है कि लॉकडाउन और महामारी की वजह से अभिभावकों की आमदनी या तो ख़त्म हो गई है या फिर इतनी कम हो गई है कि उनके लिए अपने परिवार का दो समय पेट भरना भी मुश्किल हो रहा है। ऐसे में CBSE की बढ़ी हुई एग्ज़ाम फीस उनका तनाव और बढ़ा रही है। प्ली में आगे कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश ने देश में 30 लाख और अकेले दिल्ली में 3 लाख छात्रों को राहत से वंचित कर दिया है। ऐसे में यहाँ पर याचिका में दायर करने वाले अधिवक्ता Ashok Aggarwal के माध्यम से अपील में कहा गया है कि CBSE को या तो परीक्षा शुल्क माफ़ करने का निर्देश देना चाहिए या फिर PM Cares Fund से इस धन का भुगतान करना चाहिए। यही नहीं, दिल्ली के छात्रों के लिए आप सरकार को भी ऐसा ही करने का निर्देश दिया जाना चाहिए। आइए आपको बताते हैं कि याचिका में कहा गया है कि 2018-19 तक दसवीं और बारहवीं की CBSE की परीक्षा का शुल्क न्यूनतम था, लेकिन अब यहाँ पर सीधा 2019-20 से, से बोर्ड ने कई गुना वृद्धि कर दी है। बोर्ड ने वर्तमान शैक्षणिक वर्ष 2020-21 के लिए दसवीं के छात्रों से 1500 से 1800 रुपये और बारहवीं के छात्रों से 1500 से 2400 रुपये परीक्षा शुल्क की मांग की है। इस अपील के अनुसार दिल्ली सरकार ने पिछले साल दसवीं और बारहवीं कक्षा के छात्रों की परीक्षा शुल्क का भुगतान CBSE को किया था, लेकिन 2020-21 में वित्तीय संकट का हवाला देते हुए उसने ऐसा करने से इनकार कर दिया है। एनजीओ ने कहा है कि ऐसी परिस्थितियों में CBSE को परीक्षा शुल्क माफ करने या विकल्प के रूप में केंद्र सरकार को PM Cares Fund या दूसरे स्रोत से इसका भुगतान करने का निर्देश दिया जाए। तो यहाँ पर साफ तौर पर स्पष्ट है कि यह फीस CBSE को भी नहीं दिया गया है। इस फीस की वसूली सरकार ने अपने मनमाफिक तरीके से की है और अभिभावक को संकट में डाला है। अब CBSE के स्टूडेंट को चाहिए कि इस सोशल मीडिया पर बिल्कुल इस चीज़ को हैशटैग लगाएं और बिल्कुल इसे ट्रोल करते रहें ताकि आपके पैसे भी वापस हों और बिल्कुल ये यथोचित है और यही होना भी चाहिए। तो कैसी लगी जानकारी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। ऐसी अपडेट्स पाने के लिए हमारे इस चैनल पर लगातार जुड़े रहें। मिलते हैं एक और नए अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। जय हिंद, जय भारत।